हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे Study View Education चैनल में। यदि आपने हमारे Study View Education चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि अभी Rajasthan high court stenographer 2023 के जो एग्ज़ाम हो रहे हैं दोनों शिफ्ट के अंदर, तो हम उन दोनों शिफ्ट की अपडेट देते हैं अपने चैनल के ऊपर कि कैसी Dictation आई, कौन कौन से वर्ड यूज़ किए गए, कौन से एफिशिएंसी के अंदर क्वेश्चन आए, अल्ट की कौन सी यूज हुई, तो सभी क्वेश्चन का आंसर हम एक वीडियो बना करके देते हैं। इसीलिए आप हमारे Study View Education चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज की जो Dictation है वो 75 वर्ड पर मिनट की स्पीड से रहेगी। तो स्टूडेंट्स, Dictation शुरू करने से पहले आपको एक बात और कहना चाहूँगी कि फाइनल एग्जाम के अंदर जो स्किल है Rajasthan high court जो Dictation बोली जा रही है उसके अंदर क्या है कि जो स्पीड है वो फ्लैक्चुएट होती जा रही है। कभी 70 से कम बोला जा रहा है, कभी उसको खींच के 75 और 80 तक भी लेके जा रहे हैं। तो अपन भी उसी के आधार है जो प्रैक्टिस कर रहे हैं। Dictation स्टार्ट होगी 3 सेकंड बाद। Ready, start. प्रस्तुत वाद में वादीगण के विद्वान अधिवक्ता ने सेक्शन 11 CPC के संबंधी के यह दलील देते हुए कहा कि यदि इसी वादग्रस्त भूमि को लेकर मेहता सिटी में प्रतिवादी गण के हक में बेदखली की डिग्री प्राप्त हुई है, उसकी अपील माननीय राजस्थान उच्च न्यायालय में विचाराधीन है, इसलिए सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है। विराम। वादी के अधिवक्ता ने अपनी दलील में यह भी कहा कि जब किसी भी निर्णय की अपील माननीय उच्च न्यायालय में हो जाती है तो वह सब जुडिश मैटर हो जाता है। विराम। वादीगण के अधिवक्ता ने रेस जेडी कोटा के संबंध में अनेक नजीरें प्रस्तुत की, जिनका भली प्रकार से अवलोकन किया गया। विराम। पत्रावली पर यह भी आया है कि जो वादी एवं प्रतिवादी के बीच बेदखली निर्णय की डिग्री हुई थी, विराम, वह अंतिम रूप से इसलिए नहीं मानी जा सकती क्योंकि अभी तक वह राजस्थान उच्च न्यायालय में विचाराधीन है। विराम। इसलिए अंतिम रूप से निर्णय होना नहीं कहा जा सकता है। विराम। PW1 वादी गंगाराम ने अपनी जिरह में भी यह बताया कि यह सही है कि इस जमीन के संबंध में एक दावा सेशन न्यायालय मेड़ता में चला, एक दावा मैंने किया व एक दावा कमल चंद ने किया। विराम। यह सही है कि कमल चंद द्वारा मेरे विरुद्ध किया गया दावा डिक्री हुआ था, जिसकी अपील राजस्थान उच्च न्यायालय में पेश है वह लंबित है। विराम। इसलिए यह अंतिम निर्णय नहीं माना जा सकता। इसके अलावा वादी एवं प्रतिवादी के बीच में बेदखली का दावा चला था, जिसका सब्जेक्ट मैटर भी अलग था। विराम। पत्रावली पर प्रतिवादी गण द्वारा जो दस्तावेज पेश किए गए हैं वह भी न्यायालय द्वारा प्रदर्शित नहीं हुए, इसलिए उन्हें साक्ष्य में पढ़ा जाना भी उचित नहीं समझता। विराम। यदि इसी परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो प्राणी न्याय पर सिद्धांत एक लोक नीति सिद्धांत है। विराम। पूर्ववर्ती वाद में यदि दोनों पक्षकारों के बीच में एक ही विषय को लेकर वाद लंबित था और वह वाद अंतिम रूप से निर्णय हो चुका हो, ऐसी स्थिति में दोनों पक्षकारों को उसी विषय को लेकर पुनः किसी भी न्यायालय में वाद नहीं लाया जा सकता। विराम। लेकिन इस वाद में विषय वस्तु भी दोनों पक्षकारों के बीच में अलग थे। विराम। इसके अलावा वादीगण के खिलाफ जो बेदखली की डिक्री हुई थी, पूर्व वाद की अपील वादीगण द्वारा माननीय राजस्थान उच्च न्यायालय में कर दी, जो वहां पर लंबित है। विराम। इसलिए इस वाद पर निर्णय करने में कोई प्रभाव नहीं डालता। विराम। इसलिए भी स्वतः ही पूर्व वाद का निर्णय सब जुडिश मैटर हो जाता है। विराम। इसलिए यह वाद पूर्व न्याय से बाधित नहीं है। विराम। इस तनकी को साबित करने में प्रतिवादी असफल रहा। तनकी नंबर 1। इस तनकी को साबित करने का भार वादी पर है विराम। वादी PW1 Gangaram ने अपने शपथ बयानों में बताया कि कमलचंद को मैं जानता हूं जो फौत हो चुका है विराम। इसकी जमीन नए दरवाजा नागौर में आई हुई है विराम। इस जमीन का सौदा अक्टूबर 1967 में हुआ विराम। मैं, मेरे भाई जगदीश, कमलचंद, सामला राम बैठे हुए थे। स्टॉप। तो स्टूडेंट्स, फाइनल एग्जाम के अंदर भी इसी तरह की Dictation आ रही है जिसके अंदर वादी, प्रतिवादी, अभियुक्तगण ऐसे ही कुछ शब्दों का यूज हो रहा है। हम भी उसी से रिलेटेड वीडियो बना रहे हैं, उसी से रिलेटेड है जो Dictation अपडेट कर रहे हैं। सो आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.